Hi viewers, welcome back to my channel. आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आलू पराठे की रेसिपी। तो चलिए देखते हैं रेसिपी। यहाँ पर मैंने पाँच मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं। आलू को स्टीम कुक कर लेना है। इसे डायरेक्टली पानी में मत उबालिएगा, इसे स्टीम कुक ही करना है। तो जब तक आलू उबल जाते हैं, आटा गूंद लेंगे। यहाँ पर मैंने गेहूं का आटा लिया है डेढ़ कप। इसके अंदर तीन चम्मच तेल ऐड करना है और स्वाद अनुसार नमक। तेल और नमक को आटे में ऑल ओवर एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करके एक सेमी सॉफ्ट डो प्रिपेयर कर लेना है। मैंने एक कप पानी ले लिया है। ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के पराठे के लिए जिस तरह से आटा लगाया जाता है उसी तरह का आटा लगा लेना है। जो वन कप पानी मैंने लिया था आटा गूंदने के लिए, उसमें से सिर्फ थ्री फोर्थ कप जितना पानी यूज़ हुआ है। आटा गूंद कर रेडी हो चुका है। तो हाफ टी स्पून तेल लेकर इस आटे को एक बार अच्छे से मसल लेंगे। फाइव मिनट्स के लिए इसे इसी तरह से मसलते रहना है और उसके बाद इस आटे को ढक कर ट्वेंटी मिनट्स के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। अब देख लेंगे आलू के लिए मसाले। दस से बारह कलियाँ लेनी है लहसुन की और अदरक के चार टुकड़े लिए हैं मैंने। इस तरह से छोटे टुकड़े अदरक के चार, तीन से चार हरी मिर्च, शक्कर एक टीस्पून और नमक स्वाद अनुसार। इन सारी चीज़ों को मिक्सी में चला लेंगे और एक पेस्ट प्रिपेयर कर लेंगे। शक्कर भी इसी में ऐड कर देनी है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। ये पेस्ट बनकर रेडी है। उबले हुए आलू को छील कर हाथों से ही इस तरह से मैश कर लेना है। उसके बाद इसके छोटे-छोटे टुकड़ों को हाथों से ही तोड़ देंगे। आलू मैश कर लेंगे और इसके अंदर तड़का लगा देंगे। तो इसके लिए मैंने बारह से पंद्रह कड़ी पत्ते लिए हैं और थोड़ा सा हरा धनिया। सबसे पहले एक छोटी सी कढ़ाई में दो चम्मच तेल गरम करने के लिए रख देना है। इसके अंदर वन टीस्पून राई डाल देनी है और राई जब अच्छे से चटक जाए तो इसमें वन एट टीस्पून हींग और करी पत्ता। करी पत्ते को एकदम अच्छे से क्रिस्प कर लेना है। जब ये अच्छा क्रिस्पी हो जाए तो इसके अंदर जो पेस्ट हमने प्रिपेयर की है अदरक लहसुन की, वो ऐड कर देंगे और इसे वन मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर सौते कर लेना है।
पेस्ट जब सौते हो जाए तो इसके अंदर हाफ़ टी स्पून हल्दी ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ में हरा धनिया। गैस को बंद कर देंगे और तड़का जो है वो आलू में ऐड कर देंगे और हाफ़ टी स्पून नींबू का रस। और अब इन सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब ये मिक्स हो जाए तो इसे फाइव मिनट्स के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे। जो आटा हमने गूंद लिया था उस आटे को एक बार फिर से मसल लेंगे और इसमें से लुइया बना लेंगे। तो एक बड़े नींबू के साइज़ की लुई मैंने ले ली है इसमें से। तो इसी तरह से बाकी की लुइया भी प्रिपेयर कर लेंगे। और अब जो आलू का मिक्सचर हमने प्रिपेयर किया था उसे एक बार मिक्स कर लेंगे और इसमें से भी लुइया बना लेंगे। तो जो आटे की लुई हमने ली है बस वैसी ही या उससे थोड़ी सी छोटी लुई ले लेनी है। एक तरफ तवा गरम करने के लिए रख देंगे और अब पराठे बेल लेंगे। तो इसके लिए मैंने आटे की लुई एक ले ली है। इसे सूखे आटे में हल्का हल्का कोट कर लेना है और उसके बाद इसे बेल लेंगे। मैं इसे शुरुआत में लंबाई में बेल रही हूँ, इस तरह से इसे लंबाई में ही बेलेंगे और उसके बाद आलू की टिक्की इसके ऊपर रख देनी है और बस इसे हर तरफ से सील कर देंगे। सील करते हुए इसे दबाकर पतला कर लेंगे, जिसको दबाते हुए पतला कर लेंगे और इसे इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। फोल्ड कर देंगे और इसे नीचे की तरफ प्रेस कर देना है। बस इसे प्रेस कर देंगे और ये लुई तैयार है। अब इसे वापस से सूखे आटे में हल्का हल्का कोट कर लेना है और उसके बाद इसे हल्के हाथों से बेल लेना है। बस हल्के हाथों से इसे बेलते जाएंगे। बेलते वक्त आपको इसे हाफ पोर्शन से नीचे की तरफ ले जाना है, इस तरह से। आपको इसको कम्प्लीटली राउंड नहीं करना है, बस इसे इस तरह से एक तरफ से खींचते जाइए ताकि जो आलू है वो ऑल ओवर पराठे में इक्वली स्प्रेड हो। बस ये आलू पराठा बेल कर रेडी हो गया है। सेकेंड मेथड से देखेंगे, लुई लेकर सूखे आटे से इसे गोलाकार में बेल लेंगे। बस इतना गोल बेल कर टिक्की रख देनी है और इसके बाद इसकी इस तरह से प्लेट्स बनाते जाएंगे। प्लेट्स बनाकर सारी प्लेट्स को इकट्ठा कर देंगे अच्छे से सील कर देंगे और इसे प्रेस कर देना है। इसे अच्छे से प्रेस कर ले, पतला कर ले और इसके बाद इस लोई को सूखे आटे से हल्का हल्का कोट करके बेल लेना है। तो बस पहले की तरह ही इसे बेलना है। बीच में से इसे किनारों पर खींचते जाना है और सारे पराठे इसी तरह से बेल लेंगे। ये भी रेडी है। आपको एक बार इसकी थिकनेस दिखा दूँ। बस इतनी थिकनेस का बेल लेंगे। और अब पराठे को सेक लेना है। तवा ऑलरेडी गर्म हो चुका है तो पराठा इसके ऊपर डाल देंगे। शुरुआत में मैंने फ्लेम स्लो ही रखी है। जब ये पराठा ऊपर से कम्प्लीटली सूख जाए इस तरह से, उसके बाद इसे पलट लेना है और फ्लेम को हाई कर लेंगे। और अब पराठे को हाई फ्लेम पर ही नॉर्मली जिस तरह से हम पराठे सेकते हैं उसी तरह से दोनों तरफ पर ब्राउन मार्क्स आने तक इसे सेक लेना है। वन फोर टीस्पून तेल डाल रही हूँ। इसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे और हल्का हल्का दबाते हुए इस पराठे को सेक लेना है। दूसरी तरफ भी वन फोर टीस्पून तेल डाल के स्प्रेड कर देंगे और हल्का हल्का दबाते हुए इसे सेक लेंगे। बस इसी तरह से सारे पराठे सेक लेने हैं। ये कम्प्लीटली रेडी हो गया है तो बस इसे निकाल लेंगे। आलू पराठे को टमाटो केचप के साथ सुबह के नाश्ते में सर्व किया जा सकता है। Aloo paratha is ready to serve. Thanks for watching.